तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करते हैं। आज की वीडियो में हर उस इंसान के लिए ज़रूरी है जो शेयर मार्केट में काम करता है। देखो न्यूज़ ये निकल कर आ रही है कि Zerodha जो कह सकते हो सबसे बड़ा ब्रोकर फर्म है अभी, जिसको बोल सकते हो डिस्काउंट ब्रोकर, और मैक्सिमम लोग इसको यूज़ करते हैं। रीज़न इसके पीछे का क्योंकि बहुत ही सेफ एंड सिक्योर प्लस काम करने में ज़्यादा अच्छा रखता था और पैसे भी बहुत ही कम लिया करता था। बट अभी की बात करें तो यहाँ पर कुछ न्यूज़ निकल कर आ रही है। आपको पता होगा कि आरबीआई की तरफ से जो प्रॉब्लम्स क्रिएट की गई थी उसका खामियाजे भी ब्रोकर ही निकल रहे हैं। लाइक कह सकते हो करेंसी सेगमेंट रोका गया, इन लोगों को लॉसेस देखने के लिए मिल रहे हैं क्योंकि इनको बहुत अच्छा वहां से प्रॉफिट गेन हुआ करता था। सेकंड, अब दोबारा से इनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो गई ब्रोकर के लिए। कैसे प्रॉब्लम क्रिएट हुई मैं बताना चाहूँगा। यहाँ पर जो SEBI की तरफ से ऑर्डर किया गया है कि भाई अब क्या होगा, f&o trading के अंदर जो है एक फ्लैट फीस ली जाएगी जो एक्सचेंज की तरफ से लिया करते थे ब्रोकर। पहले क्या हुआ करता था कि भाई एक इंसान अगर काम करवा रहा है, ज़्यादा काम करवा रहा है तो रेवेन्यू शेयरिंग के ऊपर उसको ज़्यादा प्रॉफिट हुआ करता था। यहाँ पर कुछ चीज़ें निकल कर आती है। जब भी SEBI कोई रूल लेकर आती है ना कि आम जनता के लिए मैं रूल लेकर आ रही हूँ, देन डेफिनेटली वो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। किसके लिए? आम जनता के लिए ही। मैं यहाँ पे समझाना चाहूँगा क्या प्रॉब्लम हो रही है, और अगर मैं गलत हूँ तो कमेंट करके बताइएगा, मैं भी जानना चाहूँगा कि कहीं मैं गलत तो नहीं समझ रहा हूँ। सबसे पहली बात है, हुआ क्या, क्या क्या कंडीशंस बनी, क्या क्या चीज़ें हुई, ज़रा उसको समझ लीजिए। सबसे पहली बात है कि भाई आपको पता होगा कि इक्विटी मार्केट के अंदर क्या हुआ करता है। इक्विटी मार्केट में जो इंसान काम करता है उसके जीतने के चांस 33% होते हैं। ठीक, जो इंसान फ्यूचर को बाय करके चलता है या सेल करके चलता है उसके भी जीतने के चांस 33% होते हैं। जो इंसान ऑप्शंस के अंदर काम करता है, ऑप्शंस की नॉलेज लेने के बाद में अगर वो ऑप्शन बाइंग करता है तब भी उसके जीतने के चांस 33% होते हैं। और अगर वो ऑप्शंस को सेल करता है, ऑप्शंस को सेलिंग करता है, तब उसके चांस जीतने के 66% होते हैं। ठीक है, अब देखो मैं यहाँ ये बातें क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे ना कभी-कभी शक हो जाता है कि SEBI जब भी ये कहकर आती है ना कि मैं रिटेल trader के लिए काम करना चाहती हूँ, मेरा मन कर रहा है, पता नहीं क्यों यहाँ पे गड़बड़ हो जाती है। कैसे समझिए, मुझे याद है लाइक 2013, 14, 15 की बात करें तो बैंक निफ्टी के अंदर अगर आप काम करते हो तो मेरे भाई मैं बताना चाहूंगा, बैंक निफ्टी में अगर आप ऑप्शन सेलिंग करते हो जहां पर जीतने के चांस 66% होते हैं, और ये डाटा बोलता है, मैथ बोलता है, ऑप्शन सेलिंग पांच हजार रुपये में हो जाया करती थी। धीमे धीमे SEBI की नजरें इस पे गई कि भाई अब क्या हो रहा है, जो जनता है ना वो ऑप्शन सेलिंग करने पे उतर रही है। विद हेज पोजीशन की बात कर रहा हूं मैं, हेजिंग के साथ में जहां पे पहले पता लगता है कि भाई मेरा 2000 का या तो प्रॉफिट होगा या मुझे 3000 का लॉस होगा, बात खत्म, इससे ज्यादा मुझे लॉस नहीं हो सकता, इससे ज्यादा मुझे प्रॉफिट नहीं हो सकता। तो बड़े प्लेयर भी गेम खेलते थे और आम जनता भी क्या करती थी। चलो जी, SEBI ने बोला एक काम करते हैं, आम जनता को ना option trading से थोड़ा दूर करते हैं, तो ऑप्शन सेलिंग का ना मार्जिन बढ़ा देते हैं। अब बात की जाए तो मार्जिन की बात करें, मार्जिन होता है कि अगर कोई चीज़ 100 रुपये की है तो आपको उसको खरीदने के लिए पहले कितना पैसा पे करना पड़ेगा। पहले क्या हुआ करता था कि बहुत ही कम पैसे में किया जा सकता था। आज की बात करें, इक्विटी की बात करें तो इक्विटी में 5 टाइम का लीवरेज मिलता है। मतलब अगर 100 रुपये का कोई शेयर है तो 20 रुपये आपको पे करने पड़ते हैं फॉर इंट्राडे पर्पज। पहले क्या हुआ करता था, 10 टाइम, 15 टाइम, 20 टाइम का इक्विटी मार्जिन मिलता, मिला करता था और लोग काम भी किया करते थे और प्रॉफिट भी गेन करते थे। बट अभी वो सारी चीजें खत्म कर दी गई है।
क्या कहकर कि हम रिटेल trader को बचाना चाहते हैं, लोग ज़्यादा मार्जिन यूज़ कर रहे हैं इसलिए ज़्यादा लॉस करा रहे हैं, ये कहानी बनाई गई। अब इसी तरीके से बात की जाए ऑप्शन सेलिंग की, तो ऑप्शन सेलिंग में भी पहले पाँच हज़ार में ऑप्शन सेलिंग हुआ करती थी। आज की बात करें निफ्टी बैंक निफ्टी की, तो भाई एक लाख से दो लाख रुपए की जरूरत पड़ती है। और हंसी आने वाली बात यह है कि आप ये कह रहे हो कि हम रिटेल trader के लिए कर रहे हैं, भाई जो अमीर आदमी होगा वो तो ऑप्शन सेलिंग अभी भी कर पाएगा ना, उसको तो कोई दिक्कत नहीं है, मार्जिन ज़्यादा लग रहा है कोई बात नहीं, बट वो तो मैथमेटिकल कैलकुलेशन पे देखेगा। एक्चुअल में आप जानबूझकर, बेसिकली आप जानबूझकर ऑप्शन सेलिंग से हटाकर लोगों को ऑप्शन बाइंग की तरफ मोटिवेट कर रहे हो ताकि लोग ऑप्शन बाइंग करते रहें और नुकसान कराते रहें। वही चीज अभी यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है। यहाँ पर हुआ क्या, f&O trading की बात करें, f&O trading पहली बात तो 95% trading जो होती है ना शेयर मार्केट में, वो f&O trading में होती है, और 5% जो trading होती है वो होती है इक्विटी मार्केट के अंदर। इक्विटी को आपने पहले ही तबाह कर रखा है क्योंकि वहां पे आपको पहले 20-20 टाइम्स का लीवरेज मिला करता था, आज वो कितना रह गया है, 5 टाइम्स का रह गया है। अगर कोई इंसान दस बीस हजार रुपए trading करना चाहता है ना, वो trading नहीं कर सकता इक्विटी मार्केट के अंदर, पहले किया जा सकता था। प्लस अगर वो f&O में आता है तो f&O में आपने उसको ऑप्शंस क्या दे दिया कि अब आप ऑप्शन बाय करो बस। ऑप्शन बाइंग पे आप कोई रूल नहीं लेके आ रहे हो, सबको पता है। आप कहते हो 89% लोग नुकसान कराते हैं, 11% लोग प्रॉफिट कमाते हैं। पहले ये डाटा जो था ना उल्टा था, थोड़ा सा उल्टा क्या था, पहले 94% लोग नुकसान कराते थे, 6% लोग पैसा कमाते थे। उससे पहले और भी बुरा था कि 95% और 5% वाला। अब क्या है, यहां से लोग निकल निकल कर लॉस मेकिंग से प्रॉफिट मेकिंग की तरफ जाना चालू कर गए हैं, और ये चीज शायद SEBI को पसंद नहीं आ रही है। आप खुद सोचो, लाइक इनका जो एक्शन है ना उसको देखकर कुछ ऐसा लगता है कि जो भी चीज़ें रिटेल trader को फायदा पहुंचाती है, जब रिटेल trader को समझ में आना चालू हुआ कि मेरा एक्चुअल लॉस ऑप्शन बाइंग से हो रहा है तो मैं ऑप्शन सेलिंग करता हूं, तो वहां पर क्या है, लीवरेज इतना कम कर दिया, लाइक कह सकते हो मार्जिन इतना हाई चाहिए होगा कि आम आदमी चाहकर भी ऑप्शन सेलिंग नहीं कर पाएगा। समझ रहे हो? तो यहां पर समझ में शक होता है कि रिटेल trader के लिए काम कर रहे हैं या फिर बड़े प्लेयर के लिए काम कर रहे हैं, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है। अब सोचो मैं एक बैंक हूं, 500 करोड़ लेके बैठा हूं, 500 करोड़ में मैं ऑप्शन बाइंग तो करूंगा नहीं, तो वो इंसान क्या करेगा, 500 करोड़ पे कहेगा भाई मुझे ना 2% 3% निकल जाए महीने का और मैं तो ऑप्शन सेलिंग करके पैसा कमाना चाहूंगा। इसके पास तो पैसा है भाई, ये तो ऑप्शन सेलिंग कर सकता है, बट आम आदमी जिसके पास ज्यादा पैसे नहीं है, 50,000 1 लाख रुपए, वो क्या ऑप्शन सेलिंग करेगा? तो उसके लिए तो ऑप्शन ही आपने ऑप्शन बाइंग का छोड़ा है ना, और आप फिर कह रहे हो कि 89% लॉस कराते हैं। थोड़ा शक करने की बात हो जाती है। तो यहाँ पर कंफ्यूजिंग है ये चीजें। अब क्या हुआ, फाइनेंस मिनिस्टर ने, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर आई और बोली कि रिटेल trader के लिए ना हम बहुत परवाह करते हैं और हम चाहते हैं रिटेल trader ना नुकसान ना कराए मार्केट में। तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने F N O, F N O करना चालू कर दिया कि f&O के अंदर बहुत प्रॉब्लम आ रही है, बहुत ज़्यादा लोग पैसा गंवाते हैं। भाई बिजनेस का मतलब यही होता है कि मैंने पैसा गंवाया तो दूसरे ने पैसा कमाया, और दूसरे ने पैसा गंवाया तो मैंने पैसा कमाया। यही तो बिजनेस का रूल होता है फंडामेंटल। आप इसको कैसे चेंज कर सकते हो? चलो अब क्या है F N O F N O करने के बाद में क्या हुआ, SEBI के पास बात कही कि भाई आम जनता ना बहुत ज़्यादा लाइक कह सकते हो trading कर रही है एफ एन ओ में, तो अभी क्या है कुछ रूमर्स उड़ा दी गई कि थर्टी परसेंट टैक्स लग जाएगा एफ एन ओ के अंदर, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। ये कुछ नहीं हुआ। हुआ क्या, आप गेम समझो, हुआ ये कि SEBI ने क्या किया, SEBI ने देखा कि भाई हम ना कुछ करना चाहते हैं आम जनता के लिए, चलो जी जब भी SEBI ऐसा कुछ सोचती है ना भाई बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। मुझे तो पता नहीं क्यों अजीब लगता है, ये हमारे लिए सोचती है ऐसा लगता है। चलो SEBI ने कुछ सोचने की बात सोची। SEBI ने क्या सोचा कि जो ब्रोकर होते हैं, ढंग से समझना बात को, जो ब्रोकर होते हैं, कुछ ब्रोकर ऐसे होते हैं जो जीरो ब्रोकरेज लेते हैं, वो आपसे कोई पैसा लेते ही नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, वो लोग क्या हुआ करते हैं, जैसे एनएसई एक्सचेंज है ना, तो एनएसई को जो फीस जाती है उस फीस में से कुछ कमीशन सेट हो जाती है, और जितना ज़्यादा आप कह सकते हो लोगों को लेके आओगे उतनी ज़्यादा आपकी कमीशन सेट हो जाती थी। ऐसा वाला गेम था। तो इन्होंने बोला एक काम करते हैं, क्योंकि ये जो फ्री ब्रोकरेज वाला प्लान है ना, ये लोगों को मोटिवेट करता है एफ एन ओ करने के लिए, तो एक काम करो ये जीरो ब्रोकरेज वाला प्लान ही कैंसिल कर दो। क्या कैंसिल कर दो, इन जीरो ब्रोकरेज वालों की ना एक काम करो इनकम सोर्स है उसको खत्म कर दो, ये खुद ही खत्म हो जाएंगे। कैसे, इन लोगों ने एनएसई से जो इनको कमीशन मिला करती थी उस कमीशन को फ्लैट कर दिया कि अब एक सेम कमीशन मिलेगी सबको, आप जीरो ब्रोकरेज दो या ना दो, या फिर आप चार्जेस लो। तो क्या हुआ, जो जीरो ब्रोकरेज वाले प्लान वाले सब लोग थे ना वो खत्म हो जाएंगे। उल्टा जो बचे हुए ब्रोकर हैं, जो जेन्युइन ब्रोकर है, जो आपसे बीस रुपए पर ट्रेड लिया करते थे, भाई एक बात तो बताओ, जब आप घर बैठ के बिजनेस कर रहे हो, दुकान भी खोलोगे ना तो भी तो कोई खर्चा करोगे ना, वही खर्चा यहाँ पे ब्रोकरेज के रूप में होता है, चेक टैक्सेस एंड चार्जेस के रूप में होता था। अब क्या है, ये बीस रुपए वाला क्या करेगा, आपसे कहेगा भाई मुझे तो पचास रुपए चाहिए, क्यों चाहिए, मेरी कॉस्टिंग नहीं आ रही। अब आप सोचो आपको इन ब्रोकर के पास जाना ही पड़ेगा, क्योंकि जो जीरो ब्रोकरेज वाले प्लान वाले लोग थे वो तो खत्म ही कर दिए गए ना, और खत्म किसने कर दिए, SEBI ने। क्या बोलकर कि ये लोग ना मोटिवेट करते थे लोगों को एफ एन ओ करने के लिए। भाई एफ एन ओ तो लोग अब भी करेंगे ना, अब वो पैसे दे के करेंगे। तो ये रिटेल trader के लिए पक्ष में बात हुई या विपक्ष में हुई, समझ में नहीं आया। कमाल की बात हो जाती है। अब जो ब्रोकर है उन ब्रोकर को क्या कद्दू फर्क पड़ेगा, उन्होंने बोला कोई बात नहीं, मत करो मत सुनो। अभी तक तो हम लोग क्या करते थे, एक्सचेंज से फीस लिया करते थे, एक्सचेंज फीस कम नहीं करने वाला, फीस उतनी ही रखने वाला है, फीस तो उतनी रहेगी। अब क्या होगा, अब हम क्या करेंगे, इक्विटी में जो डिलीवरी में काम करते थे ना, जो फ्री में लाइक डिलीवरी में कोई पैसे नहीं लगते थे, अब उस पर भी पैसे लगेंगे। एफ एन ओ के ऊपर काम करोगे तो उस पर भी फीस लगेगी। तो भाई एक्चुअल में ये बताओ, ये जो फैसला आया ये किसके लिए आया, आम जनता के लिए आया? हंसी आने वाली बात है ना। तो सोचो यहाँ पर शक होता है, क्या ये आम जनता के लिए कोई फैसला हुआ? आम जनता अभी सीख रही है, नई नया बंदा कोई आया अगर, सोचो वो सीख रहा है, उसने बोला भाई फ्री ब्रोकरेज वाला प्लान ले लेता हूँ क्योंकि अभी मेरे पास इतने पैसे नहीं है। अब क्या होगा, वो फ्री ब्रोकरेज खत्म हो गया, ठीक है, अब क्या है, अब उसको पैसे देने पड़ेंगे। क्या ये जनता की भलाई के लिए हुआ? और ये कहकर कि अब उसे पैसे देने पड़ेंगे तो वो एफ एन ओ trading नहीं करेगा, क्या बेवकूफ़ी है। मतलब थोड़ा अजीब सी बातें नहीं हो जाती। मुझे कभी कभी शौक होता है कि सरकारी इंसान जब लाइक सरकारी ड्यूटी करता है तो क्या वो पूरी बुद्धि के साथ काम करता है, नहीं करता है। सोचने की बात आती है। अगर ऐसे डिसीजन लेते हैं तो थोड़ा शक करने की बात है सरकारी ऑफिसर्स के ऊपर। क्यों? आप खुद बुद्धि लगाइए, आप कह ये रहे हो कि आप जनता की भलाई के लिए हो। आप ये कह सकते थे कि जो भी ब्रोकर लाइक जैसे demat account खुलता है एक टेस्ट लेगा तभी उसका एफ एन ओ एक्टिवेट किया जाएगा। एजुकेशन की बात तो यहाँ पे कोई कर ही नहीं रहा है। यहाँ पे केवल बातें क्या कर रहे हैं, फीस लगा दो, टैक्स लगा दो, जो अगर कोई ग्रोथ करना चाहता है, एक trader है, पैदा होते ही कोई सीख के नहीं आता मेरे भाई, आते ही वो क्या करता है, वो दस दस जगह पे हाथ मारता है। पहली बात तो आपने ऐसा सिस्टम बनाया हुआ इकोसिस्टम शेयर मार्केट में कि पहली बात तो वो बंदा आता ही डर डर करे, क्योंकि शेयर मार्केट को तो लोग जुआ बोलते हैं, उसको समझ में आ जाता है चलो यार जुआ तो होता नहीं है, ये तो पागलों वाली बातें होती है, तो वो यहाँ पे आके काम करने की बातें करता है। तो उसको पता लगता है कि यहाँ पर एक इंसान है SEBI, जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा फिक्रमंद रहती है, और जैसे ही कुछ भी अच्छी चीज़ें हमारे साथ होना चालू होती है तो उसको वो हजम नहीं होती। पहले उसको क्या था, उसने क्या किया, लीवरेज जो हुआ करता था वो ख़त्म कर दिया इक्विटी मार्केट से, अब आपको पूरा पैसा पे करना पड़ता है, और जो लीवरेज है भी वो नामचारे का होता है। दूसरी बात आ जाती है एफ एन ओ की। f&o trading के अंदर f&o trading से दूर कैसे रखे लोगों को, तो उन्होंने क्या करा, जो जीरो ब्रोकरेज वाले प्लान दिया करते थे उनको ही बंद कर दिया जाए कि भाई अब दो कैसे दोगे। क्या लॉजिक निकाल के आया कि भाई जो आम जनता फ्री ब्रोकरेज के चक्कर में काम करती थी, ज़्यादा ब्रोकरेज करती थी, ये नहीं बोला गया कि उनको मोटिवेट करो, उनको क्या करो, उनको बोलो एजुकेशन लो कि f&o trading कैसे काम करती है, कैसे बैंक्स काम करते हैं, कैसे बैंक्स यहाँ से पैसा कमाते हैं। बड़ा अजीब है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट अजीब है, बट आप समझ सकते हो कि ये हमारे लिए ही काम कर रहा है इनके अनुसार, ठीक है। बट मुझे कुछ ऐसा यहाँ पे खास दिखाई नहीं दिया, ठीक है। बाकी बात की जाए टैक्सेस एंड चार्जेस की, तो भाई आप देखो यहाँ पे अगर मान लीजिए आपने हज़ार शेयर खरीदे, लाइक हज़ार रुपये पे शेयर खरीदा, सौ रुपये का प्रॉफिट गेन किया, और आपने यहाँ पे मान लीजिए हज़ार ही शेयर खरीदे थे, तो हज़ार हज़ार शेयर पे क्या क्या होता, आपको टोटल मिलाकर कितने का फ़ायदा होना चाहिए था, एक लाख रुपए का फ़ायदा होना चाहिए था। आप एक चीज़ नोटिस करो, आपको यहाँ पे ब्रोकरेज केवल फोर्टी रुपीज़ लग रहा है इंट्राडे करने के लिए, बट अगर सेम आप यहाँ पे काम करते ना, यहाँ पे डिलीवरी में काम करते तो देखो कितना कम लगता। अब एक हंसी वाली बात बताऊं आपको, देखो यहाँ पे आपको चालीस रुपए का झुंझुना दिखाया गया कि चालीस रुपए लग रहे हैं, चालीस रुपए लग रहे हैं। यहाँ पर क्या होता था, चालीस रुपए नहीं लगते हैं। असली जो आपकी कमाई खा जाता है ना, पता है वो कौन होता है, एसटीटी। आप इंट्राडे में काम करो तो दो सौ पिछहत्तर रुपये लगते हैं, आप अगर एसटीटी डिलीवरी में काम करो तो इक्कीस सौ रुपये लगते हैं। अगर ये एसटीटी ना हो तो आम जनता चलो डिलीवरी में भी काम कर ले तो उसको कोई दिक्कत ना आए। एक्चुअल में एक बड़ा पार्ट देखोगे ना आप, तेईस सौ रुपये कटे, बड़ा पार्ट आप देखोगे तो इक्कीस सौ रुपये तो यार एसटीटी कट होता है। मान लो मैंने आज डिलीवरी में काम किया, दो दिन बाद में अपने शेयर बेचना चाहता हूं तो मुझे तो इक्कीस सौ का बिना मतलब का फटका लग गया ना। तो ये एक्चुअल में जानबूझ के मोटिवेट करते हैं कि आप इंट्राडे में काम करो, और इंट्राडे में जो काम करेगा मेरे भाई उसको नुकसान देखने के चांसेस होंगे। सोचने की बात है, देख रहे हो पूरा गेम देखो इकोसिस्टम कैसा बनाया हुआ है। आपको यहाँ पे ब्रोकरेज ब्रोकरेज की बातें बताई गई कि ब्रोकरेज हम ना फ्री ब्रोकरेज वाले प्लान को कैंसिल कर देंगे। भाई आप ये बोल देते कि हम एसटीटी कैंसिल कर देंगे तो देखो कितना मजा आएगा, बट आप ये नहीं कर पाओगे। ठीक, आप ये नहीं कर पाओगे। क्यों नहीं कर पाओगे? क्योंकि आपको पता है कि आपकी असली कमाई यहाँ से होती है। आप केवल ब्रोकर का नाम ले देते हो कि ब्रोकरेज ब्रोकरेज, भाई ब्रोकरेज तो चालीस रुपये होता है और ब्रोकरेज तो डिलीवरी में होता ही नहीं था। और एफ एन ओ में भी अगर हम बात करें चालीस रुपये लगता है एक ट्रेड में। असली तो पैसा जो आप लोग कमाते हो वो S T T, exchange transaction charge, D P charge, G S T charge, SEBI charge, stamp duty charge, भाई ये सारी चीजें खा जाती है आम आदमी को। आप इस चीज को ना सॉल्व करके आप क्या सॉल्व करने में लगे हुए हो कि एक काम करो, सभी जो जीरो ब्रोकरेज वाले प्लान थे ना उनको खत्म कर दो। अब जो बचे हुए ब्रोकर होंगे वो अपनी फीस बढ़ा देंगे। अच्छा, बहुत अच्छा, तालियां। अब क्या होगा, अब लोग ना कम आएंगे। क्यों आएंगे? क्योंकि फीस ज्यादा होगी। अरे फीस तो आप लोग ज्यादा लेते हो यार, ब्रोकर तो अपना काम कर रहा है, ब्रोकर तो फ्री ब्रोकरेज दे रहा है, तो आपसे जो फीस है एक्सचेंज ट्रांजेक्शन चार्ज के अंदर जो ये एक्सचेंज का चार्ज होता था ना, इसमें से एक फीस ली जाती थी कमीशन के तौर पर। तो ये तो वैसे भी जानी है ना। अब ये पूरी फीस जो है कहाँ तो ब्रोकर के पास भी जाया करती थी पहले, अब डायरेक्टली एक्सचेंज के पास जाएगी। आपने फीस कम थोड़ा ना कर दी, आप ये चीज़ क्यों नहीं बताना चाहते हो? तो भाई मुझे तो बहुत ज़्यादा शक होता है कि हमारी SEBI हमारे लिए काम कर रही है या फिर बड़े प्लेयर्स के लिए काम कर रही है, या करना क्या चाह रही है, कमाल की बात है। या फिर जो ऑफिसर्स वहां पे बैठे हुए हैं, क्या बेसिकली क्या खाकर वो लोग आते हैं सुबह सुबह कि ऐसे ऐसे आइडिया लेकर आते हैं। एक छोटा सा बच्चा भी अगर शेयर मार्केट में बोले ना कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें, लोग लॉस करा रहे हैं शेयर मार्केट में, अगर 89% अगर लॉस करा रहे हैं तो ये बताइए ना 11% पैसा भी तो कमा रहे हैं, और 89% जो लॉस कराते हैं वो क्या करते हैं वो बताइए कि वो कैसे गलतियां करते हैं, उनका माइंडसेट क्या होता है, उनको सीखने की जरूरत है, उनको अपनी साइकोलॉजी बिल्ड करने की जरूरत है, उनके पास कम फंड होता है और ज्यादा पैसा कमाने की सोचते हैं। और यहाँ पर जो लोग होते हैं वो बंदा लेके बैठा है 10 लाख रुपए और वो कमाने की बात कर रहा है चालीस हजार रुपए, चार परसेंट, तीन परसेंट, तो वो जेन्युइननेस के साथ काम कर रहा है। यहाँ बंदा 10 लाख लेके आया तो वो कहता है महीने में डबल करूंगा। आप उसकी एजुकेशन पे ना ध्यान देकर, आप अपनी लाइक कमियों पे ना ध्यान देकर कि हम लोगों को ये बताना चाहिए कि 89% जो लोग हैं ना उनमें से मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, ऑप्शन बाइंग करते हैं। उनमें से मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, लाइक अंधाधुंध ट्रेड करते हैं। ये बताइए कि 89% जो लोग हैं वो नंबर ऑफ ट्रेड्स कितनी करते हैं दिन में, 10 ट्रेड, 12 ट्रेड, 15 ट्रेड, ये बातें बताइए ना। और ये 11% लोग हैं ये महीने में 4 ट्रेड करते हैं, 5 ट्रेड करते हैं, ये बातें क्यों नहीं बताना चाहते आप? मुझे बस इतनी गड़बड़ हो जाती है कि SEBI हमारे पक्ष में है या फिर अपोजिट है, समझने में दिक्कत आती है। अब दिक्कत आएगी तो हमें दिक्कत आएगी, क्योंकि क्या है भाई, ब्रोकर जो होगा, अब आप सोचो ब्रोकर तो अपना काम करता रहेगा ना, ब्रोकर कहेगा भाई मेरी गलती नहीं है, आपकी प्यारी हमारी प्यारी SEBI ने हमें ऑर्डर दिया है कि अब से ऐसा करना पड़ेगा, तो हम तो ऐसा कर रहे हैं। तो ये बेचारा जो इंसान है ये भी क्या कर लेगा, आप सोचो, इसकी गलती मैं अकाउंट नहीं करूंगा क्योंकि ब्रोकर तो काम करेगा ही ना। अगर आप कहो कि मैं ब्रोकर को हटा देती हूँ अब ना, डायरेक्टली जो ट्रेड डलेगी ना, एक्सचेंज जो होगा ना वही ब्रोकर होगा आपका। भाई आपको एक कंप्लेंट डाली जाती है तो 4 साल लग जाते हैं उस कंप्लेंट को सॉल्व करने में। तो अगर सोचो हमारी कोई ट्रेड गलत फंस जाती है या कुछ लाइक ट्रेड हो जाती है जो ब्रोकर की गलती के कारण हुआ, सो उस कंडीशन में हम अगर कंप्लेंट डालेंगे तो 4 साल बाद अगर वहां पे उसका सॉल्यूशन होगा तो कौन आपके यहाँ पे demat account खोलना चाहेगा? मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ होने वाला है। सो मेरे भाई ये बात ध्यान रखो किस तरीके से क्या क्या चीज़ें होने वाली है। और ये फालतू के जो ड्रामे किए गए थे ना कि f&o trading बंद हो जाएगी, बंद हो जाएगी, कद्दू बंद होगी, कोई बंद नहीं कर सकता इसको। क्यों नहीं बंद कर सकता? मैंने आपको लॉजिक समझा दिया। हमारी सरकार ऐसी है जहां से 1 रुपया भी मिल रहा होगा ना भाई, सरकार इतनी ज़्यादा कह सकते हो पैसे को लेकर ना बहुत ज़्यादा भूखी होते हैं ना, जब भूखा बोलते हैं भूखा हो गया, वो वाला हाल है अभी गवर्नमेंट का। पैसों को लेकर एक चवन्नी वो नहीं छोड़ने वाली है। प्लस जो भी जितनी भी संस्था है, जैसे SEBI हो गई, SEBI के बारे में बताना चाहूंगा, SEBI अपना पैसा जो उसको खर्चा होता है ना, वो अपना पैसा खुद ब खुद कमाती है। और कहाँ से कमाती है भाई? वो आप लोगों से ही कमाती है। आप जैसे ट्रेड डालते हो ना, मतलब आपको प्रॉफिट हो या लॉस हो, कद्दू, कोई फर्क नहीं पड़ता। SEBI अपने दो रुपए लेके निकल लेगी एक ट्रेड में। यहाँ देखो SEBI, फिर से SEBI चार्ज दो रुपए लेके निकल लेगी यहाँ से। प्लस यहाँ देखो आप SEBI चार्ज, ये लेके निकल लेगी यहाँ से। प्लस यहाँ देखो आप SEBI चार्ज, ये लेके निकल लेगी यहाँ से। ये नहीं छोड़ेगी, ये हर जगह पे खड़ी होगी। और कमाल की बात बताना चाहूंगा, ये तो आपका साइड का हुआ जिसको प्रॉफिट हुआ, सेम चीज सेल वाली साइड पे जिसने बेचा होगा उससे भी ये टैक्सेस एंड चार्जेस लिए जाएंगे। तो आप लोगों को प्रॉफिट और लॉस हो, SEBI तो पैसा कमा के जाएगी। तो SEBI वो संस्था बन गई है जो अपना पैसा खुद ब खुद कमा कर लाती है और जितने भी ऑफिशियल्स यहाँ पर काम कर रहे हैं उनकी सैलरी SEBI खुद ब खुद अपनी कमाई से निकाल लेती है। सरकार इनमें एक चवन्नी भी ऐड नहीं करती होगी, ये बात ध्यान रखना। अभी क्या होने वाला है, सेम आरबीआई भी इसी लाइक नक्शे कदम पे चलने की कोशिश कर रही है कि अब वो क्या करेगी, Forex मार्केट को अपने अंडर कर लेगी और जितना भी Forex से पैसा आएगा वही आरबीआई को रन करने के लिए यूज किया जाएगा। मैक्सिमम संस्था आप देखोगे ना, सारी संस्था ऐसे ही कर रही है। जो भी संस्था लाइक गवर्नमेंट एग्जाम लेती है वो भी पैसा इकट्ठा करती है, बच्चों से फीस लेती है और उसी से सारा एग्जाम कंडक्ट किया जाता है। एक चवन्नी गवर्नमेंट की तरफ से यूज नहीं हुआ जाता, ये बात ध्यान रखो। और मेरे भाई कभी-कभी तो कुछ ऐसा होता है कि मान लीजिए दस हजार सीट है छोटे एग्जाम की, अप्लाई करने वाले लोग आ जाते हैं एक करोड़ दो करोड़, ऐसा हो जाता है। तो जितनी फीस यहाँ से आती है ना, इतने लोगों की जितनी जिंदगी भर की कमाई सैलरी होगी, वो सैलरी तो यही लोग एग्जाम कंडक्ट कराने वाले ही दे देते हैं साल भर की, साल भर की क्या पूरी जिंदगी की। इतना पैसा इकट्ठा हो जाता है, चार सौ, चार सौ, पाँच सौ, पाँच सौ करोड़ रुपए एग्जाम्स का, और पता लगा वो एग्जाम क्या हुआ, लीक हो गया। तो ऐसा भी होता है। तो इस बात को दिमाग में बिठा के रखिए कि जब भी SEBI कोई रूल लेकर आती है ना भाई, तो एक बात ध्यान रखना, थोड़ा डरना। क्यों डरना? क्योंकि SEBI कभी कभी ना हमारे अगेंस्ट, कभी कभी क्या हमारे अगेंस्ट ही रूल लेकर आती है ना। ये रूल किसके अगेंस्ट हुआ? ये ब्रोकर के अगेंस्ट नहीं हुआ। ब्रोकर ने तो बोल दिया भाई मैं तो फीस बढ़ा दूंगा। अब क्या होगा, अब मैं आपको बताता हूं। अब एक और नई चीज होगी। अब देखा जाए अगर इसको कनेक्ट कोई करना चाहे तो कनेक्ट कर सकता है, बट मैं अभी करना नहीं चाहता क्योंकि ऐसा हुआ नहीं। <coughs> क्या होगा, अब आ जाएगा जियो, जियो ब्रोकरेज प्लान लेकर, ठीक। अब वो कहेगा चलो भाई ये तो पैसा लेता है, ये तो पचास रुपए लेता है पर ट्रेड, अब मैं क्या करूंगा, मैं दो साल तक फ्री जीरो चार्ज लूंगा। SEBI ने ऐसा रूल नहीं कहा कि आप जीरो नहीं कर सकते, SEBI ने बोला आप मैनेज कर सकते हो तो कर लो। बस क्या होगा, जो एक्सचेंज की तरफ से डील हुआ करती थी ना, वो डील कैंसिल हो गई, अब सबको इक्वल पैसा मिला करेगा, ठीक है। तो ये जीरो क्या कहेगा, ठीक है भाई मैं तो इक्वल पैसा लेकर ही खुश हो जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं, अपनी जेब से चलो एक साल का कितना पैसा लग जाएगा, हजार करोड़, हजार करोड़ देता रहेगा, चार साल पांच साल तक के कितने हो गए, पांच हजार छह हजार करोड़। भाई जब ये ब्रोकर सारे खत्म हो जाएंगे, कंपटीशन खत्म हो जाएगा, तो कौन बचेगा? एक ही ब्रोकर बचेगा, और वही ब्रोकर फिर क्या कहेगा, अब बेटा आ जाओ अपनी औकात पे, अस्सी रुपए फीस लूंगा मैं, नब्बे रुपए फीस लूंगा एक ट्रेड के। तब ये चीजें होने वाली है। तो शक होता है क्या SEBI हमारे लिए काम कर रही है या फिर इधर की तरफ काम कर रही है। मतलब देख रहे हो ये प्लान कुछ ऐसा लग रहा है। सो जहां तक कि मेरी लाइक समझने की क्षमता थी, मैंने बताया ये होने से क्या होने वाला है। F&O trading फीस बढ़ेगी, और F&O trading बंद करने की बातें नहीं कर रहे हैं लोग मेरे भाई, ये बात ध्यान रखना, ये तो फीस बढ़ाएंगे, सिर्फ सोचने की बात है, क्योंकि 95% जो इनकम जनरेट हो रही है, 90% 95% वो F&O ट्रेड से की जा रही है, और ये बात ये लोग भी मान रहे हैं।
सो इस कंडीशन में सारी चीज़ें घूम फिर के कही जाए तो जो असली नुकसान होता है वो रिटेल trader का ही होता है। तो अभी भी इस न्यूज़ के कारण भी जो असली नुकसान हुआ ना वो आम जनता का ही हुआ। उस जनता का जो बेचारी नहीं थी, शेयर मार्केट में कदम रखना चाहती थी कि मैं सीखना चाहती हूँ, सीखने की बात तो बाद में गई, अब उसको ये चीज़ें देखने की फेस करनी पड़ेंगी और उसको ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिलने वाली है। ये लोग क्या करेंगे, ये अपना ब्रोकरेज बढ़ा देंगे, कोई नया ब्रोकर आ जाएगा, वो दो चार साल फ्री दे देगा, आपको ट्रैप में फंसा लेगा और फिर वही बात आ जाएगी जैसे अभी हो रही है कि एक ही दिन के अंदर एक अनाउंसमेंट आती है कि ट्वेंटी फाइव परसेंट सभी चार्जेस बढ़ा दिए जाते हैं। तो यही होने वाला है, अगले साल फिर से दो साल तीन साल पाँच साल बाद फिर पच्चीस परसेंट बढ़ा देंगे। करते करते इतना हाई ले जाएंगे कि आप खुद ही सोचोगे कि यार ये तो एक ही बंदा बचा मार्केट में, कोई और है ही नहीं, तो मैं और किसके साथ जुड़ूं। यही चीज़ यहाँ पे ब्रोकरेज इंडस्ट्री में होने वाली है और जिसके अंदर कह सकते हो सपोर्ट कौन कर रहा है, एक्चुअल में ये भी इनको शायद सपोर्ट कर रही है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में। सो I wish यहाँ तक की बात क्लियर हो गई होगी। अगर यहाँ तक की बात किसी को समझ में आई तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपकी क्या राय है। Let's see कि क्या होता है, क्या चीज़ें रहती हैं, ठीक है।